Hello everyone, welcome to you your YouTube channel The Concept. जय हिंद टू ऑल। आज हम शुरू कर रहे हैं Himachal Pradesh के इम्पोर्टेंट lectures की एक सीरीज़। इस सीरीज़ में आप पूरे Himachal Pradesh के बारे में जानेंगे। हम इन lecture में डिस्कस करेंगे उन टॉपिक्स के बारे में जो Himachal Pradesh के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये टॉपिक्स कवर करेंगे सारे Himachal Pradesh के exam, Patwari, SSC, HP Police, constable और एसआई, Allied Services, Naib Tehsildar और HAS के एग्ज़ाम को। उम्मीद है ये video lecture आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेंगे। आज हम फर्स्ट lecture शुरू करेंगे इस सीरीज़ का और फर्स्ट lecture है Introduction of Himachal Pradesh. आज हम Himachal Pradesh के बारे में जानेंगे, बेसिकली उसके परिचय के बारे में। शुरू करते हैं Himachal Pradesh के इंट्रोडक्शन के बारे में। फर्स्ट है कैपिटल। Himachal Pradesh की दो राजधानियां हैं। मेन कैपिटल जो काफ़ी समय से पहले भी थी, ये है शिमला में, और सेकंड कैपिटल बनाया गया है Himachal Pradesh की धर्मशाला, जिसे विंटर कैपिटल के नाम से भी जाना जाता है। किस क्षेत्र में Himachal Pradesh पाया जाता है? तो ये भारत के उत्तरी हिस्से में, इसलिए कह सकते हैं नॉर्दर्न इंडिया का हिस्सा है Himachal Pradesh. एस्टेब्लिशमेंट के बारे में बात करें Himachal की, तो Himachal Pradesh की स्थापना की गई है 15 अप्रैल 1948 को। इस दिन Himachal की स्थापना की गई चार डिस्ट्रिक्ट के साथ, और इसी दिन को हम मनाते हैं प्रतिवर्ष Himachal डे को। तो Himachal डे मनाया जाता है 15 अप्रैल every year. Statehood to Himachal, Himachal Pradesh को पूर्ण राज्य का दर्जा कब दिया गया है? तो 25 जनवरी 1971 को Himachal भारत का 18वां राज्य बना था। तो स्टेटहुड डे मनाया जाता है 25 जनवरी को हर साल। सबसे बड़े शहर की बात करें Himachal के, तो शिमला जो कैपिटल सिटी भी है Himachal Pradesh का सबसे बड़ा शहर है। टोटल डिस्ट्रिक्ट की बात करें Himachal में आपको वर्तमान समय में कुल 12 जिले मिलेंगे, और जब Himachal की स्थापना हुई थी तब 4 थे और वर्तमान समय में 12 जिले हैं। जैसे इस तरह में मैप में इन 12 जिलों के बारे में दर्शाया गया है। जियोग्राफिकल लोकेशन के बारे में जानते हैं Himachal की, तो ये बेसिकली नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में मिलेगा। लैटिट्यूड के बारे में बात करें तो 30 डिग्री 22 डैश से लेके 33 डिग्री 12 डैश नॉर्थ लैटिट्यूड में मिलेगा। वहीं लॉन्गिट्यूड की बात करें तो ये ईस्टर्न हेमिस्फीयर का हिस्सा है, तो इसका लॉन्गिट्यूड है 75 डिग्री 47 डैश से लेके 79 डिग्री 04 डैश, तो लॉन्गिट्यूड का डिस्टेंस ये दिया गया है।
Himachal Pradesh के कुल क्षेत्रफल की बात करें तो पचपन हजार छह सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर Himachal Pradesh का एरिया है और यह बहुत सारे एग्जाम में पूछा जा चुका है Himachal Pradesh के। Percentage of total area of HP to the total area of India, जो Himachal Pradesh का क्षेत्रफल है वो भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना परसेंट कवर करता है, तो Himachal मात्र 1.7% इंडिया का एरिया कवर करता है। बहुत ही कम पार्ट जो है Himachal कंसीड करता है टोटल इंडिया के लैंड का। चलिए और जानते हैं Himachal Pradesh के बारे में। State animal of HP, Himachal Pradesh का राजकीय पशु है स्नो लेपर्ड, जैसे इस तरह डायग्राम में दिखाया गया है, जिसे बर्फानी तेंदुआ के नाम से भी जाना जाता है। स्टेट बर्ड ऑफ HP, राजकीय पक्षी है Himachal Pradesh का वेस्टर्न ट्रैगोपन, जिसे जूजूराना कहते हैं। इस तरह डायग्राम में दिखाया गया है। तो ये जो राजकीय पक्षी है उसका नाम है Jujurana. State flower of HP, Himachal Pradesh का राजकीय फूल कौन सा है, तो उसका नाम है पिंक रोडोडेंड्रोन, जिसे हिंदी में गुलाबी बुरांस के नाम से जाना जाता है। यहाँ पिक्चर में इस फूल को दर्शाया गया है। स्टेट फिश के बारे में बात करें तो गोल्डन महसीर इस डायग्राम में दिखाई गई है। गोल्डन महसीर ये राज्य की मछली है। State tree of HP, Himachal Pradesh का राजकीय पेड़ कौन सा है, तो पेड़ है हमारा देवदार। देवदार के पेड़ आपको मिलेंगे अपर पार्ट ऑफ HP में, जहां पे स्नोफॉल और रेनफॉल दोनों देखा जाता है। State game of HP, Himachal Pradesh के राजकीय खेल कौन सा है, तो राजकीय खेल है वॉलीबॉल। चलिए Himachal Pradesh की गवर्नमेंट के बारे में कुछ जानकारी लेते हैं। बॉडी जो है Himachal Pradesh में, उस बॉडी को बोलते हैं गवर्नमेंट ऑफ Himachal Pradesh. आसान भाषा में बोला जाए, Himachal को चलाने वाली है Himachal Pradesh की सरकार। गवर्नर की बात की जाए तो Himachal में एक गवर्नर भी है, क्योंकि Himachal एक प्रदेश है। तो वर्तमान समय में गवर्नर है शिव प्रताप शुक्ला जी। चीफ मिनिस्टर की बात की जाए तो वर्तमान समय में Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री का नाम है सुखविंदर सिंह सुक्खू, जो कि नादौन कॉन्स्टिट्यूएंसी हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, जो कि बेसिकली इंडियन नेशनल कांग्रेस से संबंध रखते हैं। तो वर्तमान समय में Himachal में कांग्रेस की सरकार चल रही है। स्टेट लेजिस्लेचर की बात करें तो Himachal में यूनिकैमरल है। यूनिकैमरल मीन्स कि Himachal में एक ही सदन है जिसको विधानसभा या लेजिस्लेटिव असेंबली भी बोला जाता है। जैसे कि भारत के छह राज्यों में विधान परिषद भी है, पर Himachal उन छह राज्यों में नहीं आता है।
असेंबली की बात करें तो Himachal की असेंबली का नाम है Himachal Pradesh लेजिस्लेटिव असेंबली, जिसे Himachal Pradesh की विधानसभा के नाम से जाना जाता है। और विधानसभा की कुल सीटें हैं अड़सठ, अड़सठ सीटें हैं Himachal विधानसभा की। पार्लियामेंट की सीट्स के बारे में बात करें तो Himachal Pradesh से पार्लियामेंट की सात सीटें हैं कुल, संसद की सात सीटें हैं, जिनमें लोकसभा की चार सीटें हैं और वहीं राज्यसभा की तीन सीटें। राज्यसभा की सीटें जगह के हिसाब से नहीं होती हैं, वहीं लोकसभा की सीटें चार जगहों से हैं। ये बेसिकली रिप्रेजेंट करती हैं मंडी को, शिमला को, हमीरपुर को और कांगड़ा को। ये चार सीटें मिलेंगी आपको लोकसभा की Himachal Pradesh. हाई कोर्ट की बात करें तो Himachal का हाई कोर्ट जो है वो शिमला में मिलेगा और Himachal हाई कोर्ट की स्थापना 1971 में की गई थी, जो कि वर्तमान समय में शिमला में है। चलिए और जानते हैं हमारे प्यारे और सुंदर Himachal के बारे में। ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं Himachal Pradesh की। Himachal की ऑफिशियल लैंग्वेज है हिंदी, वहीं सेकंड ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया है संस्कृत लैंग्वेज को। तो इस तरह बोल सकते हैं Himachal की दो ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं। प्राइमरी लैंग्वेज है हिंदी, वहीं सेकेंडरी लैंग्वेज है संस्कृत। डायमेंशंस की बात करें Himachal के लंबाई और चौड़ाई के हिसाब से तो Himachal की लंबाई है 150 किलोमीटर। नॉर्थ टू साउथ देखा जाएगा तो 150 किलोमीटर की लेंथ देखी गई है Himachal की। वहीं ब्रेथ यानी कि वेस्ट टू ईस्ट चौड़ाई को देखा जाए तो ये करीबन 300 किलोमीटर है। तो इस तरह से ये डायमेंशन है Himachal Pradesh की। एलिवेशन की बात करें Himachal Pradesh की, यानी कि जो ऊंचाई है समुद्र तल से वो कितने से कितने लाई करती है, तो Himachal Pradesh की एलिवेशन है 350 मीटर से लेके 7000 मीटर तक। कम से कम ऊंचाई आपको 350 मीटर की मिलेगी और ज़्यादा से ज़्यादा ऊंचाई Himachal में 7000 मीटर तक मिलेगी। Himachal Pradesh की नॉमिनल जीडीपी के बारे में बात करें और ये जीडीपी आंकी गई है 2023 के अनुसार, तो 2023 के समय Himachal की जीडीपी है रुपये की फॉर्म में 2.14 लाख करोड़ रुपए। वहीं इसे यूएस डॉलर में देखा जाए तो 27 बिलियन यूएस डॉलर है। करीबन ये नॉर्थ कोरिया कंट्री की टोटल जीडीपी के इक्वल है। पर कैपिटा इनकम की बात करें 2023 के अनुसार, पर कैपिटा इनकम का मतलब है Himachal Pradesh का एक आम इंसान ऑन एन एवरेज कितनी इनकम जनरेट करता है हर साल। रुपए की फॉर्म में है दो लाख बाईस हजार दो सौ सत्ताईस रुपए।
ऑन एन एवरेज पर पर पर्सन की आय इतनी है। वहीं यूएस डॉलर में देखा जाए तो ये है दो हज़ार छह सौ उनासी US dollar. Total forest area Himachal की बात करें तो कुल हिमाचल का फॉरेस्ट एरिया है सैंतीस हजार तैतीस स्क्वायर किलोमीटर। जैसे कि हम जानते हैं हिमाचल का कुल क्षेत्रफल है पचपन हजार छह सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर, उसमें से सैंतीस हजार तैतीस जो है वो फॉरेस्ट कवर के अंतर्गत आता है। तो नेक्स्ट पॉइंट यही है कि जो हिमाचल का कुल क्षेत्र है उसमें फॉरेस्ट कवर कितना परसेंटेज कवर कर लेता है। तो टोटल एरिया का फॉरेस्ट कवर है 66.5 परसेंट। 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग हिमाचल के कुछ फैक्ट्स के बारे में जानते हैं। जैसे कि सेंसस की बात करें तो सेंसस हर 10 साल बाद इंडिया में देखा जाता है। पहला सेंसस आया था 1872 में और इसको लाने वाले थे लॉर्ड मायो, और रेगुलर सेंसस शुरू हुआ था 1881 में। तब से लेके हर 10 साल बाद रेगुलर सेंसस आता है। अभी रिसेंट सेंसस आएगा 2021 तक, जिसके ऊपर सरकार काम कर रही है। वर्तमान समय में हमारे पास डाटा है 2011 के सेंसस। चलिए इसके बारे में बात करते हैं। तो टोटल पॉपुलेशन है हिमाचल की अड़सठ लाख चौसठ हजार छह सौ दो। ऑन एन एवरेज 69 लाख के अप्रॉक्स इंडिया की, सॉरी हिमाचल की पॉपुलेशन देखी गई है 2011 के सेंसस के अनुसार। टोटल इंडिया की पॉपुलेशन में हिमाचल की पॉपुलेशन का कितना परसेंट शेयर है, तो जैसे कि हम जानते हैं 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग जो इंडिया की टोटल पॉपुलेशन है उसमें हिमाचल का 0.57% ही है। आसान भाषा में कहें तो इंडिया की टोटल पॉपुलेशन में हिमाचल का कंट्रीब्यूशन सिर्फ आधा परसेंट है। अर्बन पॉपुलेशन की बात करें तो हिमाचल में शहरी जनसंख्या है छः लाख अट्ठासी हजार पाँच सौ बावन और ये सारा डाटा है 2011 के सेंसस के अनुसार। वहीं टोटल पॉपुलेशन जो एचपी की है उसमें अर्बन पॉपुलेशन का कितना प्रतिशत शेयर है, तो वो अर्बन पॉपुलेशन की परसेंटेज है 10.03%। रूरल पॉपुलेशन की बात करें यानी कि ग्रामीण जनसंख्या कुल कितनी है, तो हिमाचल की 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग इकसठ लाख छिहत्तर हजार पचास। वहीं ग्रामीण जनसंख्या का कितना प्रतिशत है Himachal Pradesh की टोटल पॉपुलेशन का, तो वो है 89.97%। करीबन 90% जो पॉपुलेशन है हिमाचल की वो ग्रामीण है।
मेल पॉपुलेशन की बात करें कि पुरुषों की जनसंख्या कुल कितनी है Himachal में, तो वो है चौंतीस लाख इक्यासी हजार आठ सौ तिहत्तर दो हजार ग्यारह के सेंसस के अकॉर्डिंग। और वहीं टोटल पॉपुलेशन में मेल पॉपुलेशन का कितना प्रतिशत है, तो वो आता है 50.72%। कुल जनसंख्या में 50% से अधिक पुरुष हैं। फीमेल पॉपुलेशन की बात करें यानी कि महिलाओं की जनसंख्या कितनी है Himachal में 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग तैंतीस लाख बयासी हजार सात सौ उनतीस। वहीं महिलाओं की जनसंख्या का कितना प्रतिशत बनता है टोटल पॉपुलेशन में, तो महिलाएं कंसीड करती हैं 49.28% टोटल पॉपुलेशन का। पॉपुलेशन डेंसिटी यानी जनसंख्या घनत्व की बात करें तो इसका मतलब है वन स्क्वायर किलोमीटर एरिया में कितने लोग रहते हैं Himachal में, तो on an average per square kilometre 123 percent मिलेंगे आपको Himachal में। वहीं इंडिया की बात की जाए तो 82 परसेंट हैं पर स्क्वायर किलोमीटर, Himachal में है 123 percent per square kilometre. Sex ratio यानी कि Himachal के लिंग अनुपात की बात की जाए 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग Himachal का सेक्स रेशो है नौ सौ बहत्तर फीमेल पर थाउजेंड मेल, यानी कि हजार पुरुषों के मुकाबले नौ सौ बहत्तर महिलाएं हैं। चाइल्ड सेक्स रेशो की बात करें, चाइल्ड सेक्स रेशो को कंसीड किया जाता है जीरो टू सिक्स ईयर के बच्चों में, तो चाइल्ड सेक्स रेशो जो है Himachal की 2011 के अकॉर्डिंग है 909। और कुछ फैक्ट्स के बारे में जानते हैं 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग Himachal से रिलेटेड। टोटल एसटी पॉपुलेशन यानी शेड्यूल्ड ट्राइब पॉपुलेशन, अनुसूचित जनजाति जनसंख्या Himachal में है तीन लाख बयानवे हजार एक सौ छब्बीस और यह है 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग। अब टोटल पॉपुलेशन में एसटी पॉपुलेशन का कितना प्रतिशत बनता है, तो कुल जनसंख्या में 5.71% जो है वो एसटी लोग हैं Himachal में। चलिए शेड्यूल कास्ट अनुसूचित जाति के बारे में बात करें तो कुल जनसंख्या 2011 के अकॉर्डिंग है एससी की सत्रह लाख उनतीस हजार दो सौ बावन और एससी पॉपुलेशन का कितना प्रतिशत जो है कुल जनसंख्या में है, तो 25.2% जो है वो Himachal में एससी पॉपुलेशन है 2011 के सेंसस के according. Decadal population growth rate के बारे में बात करें यानी कि दशकीय जो जनसंख्या वृद्धि दर है कि 10 सालों में ऑन एन एवरेज कितनी जनसंख्या इंक्रीज हो रही है Himachal में, तो 12.94% ये 10 सालों में ग्रोथ रेट देखी गई पॉपुलेशन में। यानी कि बात करें कि 2001 में अगर Himachal की जनसंख्या 100 है तो 2011 में इस रेट के अकॉर्डिंग 112.94 हो जाएगी Himachal की जनसंख्या। तो ये है Himachal में पॉपुलेशन ग्रोथ रेट। चलिए लिटरेसी रेट की बात करें, यानी कि साक्षरता दर 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग Himachal की साक्षरता दर है 82.8%, यानी Himachal के 100 में से 82.8 लोग जो हैं वो पढ़े लिखे हैं। लिटरेसी रेट को आंका जाता है कि 7 साल या इससे अधिक का जो पर्सन जो रीड भी कर सकता है एंड राइट भी कर सकता है उसे लिटरेट माना जाता है। मेल लिटरेसी रेट की बात करें कि पुरुषों में साक्षरता दर कितनी है 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग, तो मेल लिटरेसी रेट है 89.53%, काफी अच्छा है, यानी कि पुरुष काफी साक्षर हैं Himachal में। फीमेल लिटरेसी रेट के बारे में बात करें तो महिलाओं का साक्षरता दर है 75.93%, यानी कि महिलाओं में 100 में से 75.93% जो है महिलाएं साक्षर हैं। एरिया वाइज रैंक क्या है Himachal का पूरे इंडिया में, तो एरिया वाइज Himachal का रैंक आता है 18वां। पॉपुलेशन वाइज रैंक क्या है Himachal का, जनसंख्या के आधार पे Himachal जो है इंडिया में ट्वेंटी सेकेंड रैंक पे है। लिटरेसी रेट में इंडिया में रैंक देखा जाए Himachal का, तो लिटरेसी रेट यानी साक्षरता दर में इंडिया में रैंक है Himachal का 11वां। Himachal 11वां राज्य है साक्षरता दर में। सेक्स रेशियो में इंडिया में Himachal का रैंक देखा जाए, यानी कि लिंग अनुपात में Himachal कौन से स्थान पे आता है भारत में, तो लिंग अनुपात में आता है 10वें स्थान पे। पॉपुलेशन डेंसिटी के अनुसार Himachal का रैंक देखा जाए पूरे इंडिया में तो ट्वेंटी नाइन्थ है। मॉर्टेलिटी यानी कि मृत्यु दर, मृत्यु दर की बात करें तो मृत्यु दर को 2018 के अनुसार 6.9 देखा गया है पर थाउजेंड पर्सन, यानी कि हजार लोगों के अनुसार 6.9 लोग जो हैं वो हर साल मरते हैं, मृत्यु दर है। वहीं बर्थ रेट यानी जन्म दर के बारे में बात करें, ये भी डाटा 2018 के अनुसार है, तो हजार लोगों के मुकाबले हर साल 15.7 लोग जो हैं पैदा होते हैं, यानी कि बर्थ रेट जो है अप्रॉक्स डबल ही है मृत्यु दर से। इसी के कारण पॉपुलेशन ग्रोथ जो है वो प्लस में देखा जाता है।
लाइफ एक्सपेक्टेंसी की बात करें कि जीवन काल कितना है, 2018 के अनुसार Himachal में लाइफ एक्सपेक्टेंसी यानी कि जीवन काल, हर एक पर्सन का जीवन काल देख आंका जाता है 72.9 इयर्स अप्रॉक्स। Himachal में एक इंसान जो है 73 साल जो है वो जीवित रहता है, अपना जीवन काल 73 साल का ऑन एन एवरेज निकालता है। एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर के बारे में जानते हैं Himachal Pradesh के। प्रशासनिक ढांचा क्या है Himachal Pradesh का, तो टोटल डिवीजन है Himachal में 3 और उन डिवीजन के नाम हैं शिमला, कांगड़ा और मंडी। मंडी डिवीजन के अंतर्गत 5 डिस्ट्रिक्ट आते हैं, शिमला डिवीजन के अंतर्गत 4 डिस्ट्रिक्ट आते हैं और कांगड़ा डिवीजन के अंतर्गत 3 डिस्ट्रिक्ट आते हैं। तो इस तरह से ये 12 डिस्ट्रिक्ट हो गए। सबसे बड़ा डिवीजन है एरिया वाइज मंडी और सबसे छोटा डिवीजन है एरिया वाइज कांगड़ा। Himachal Pradesh में कुल जिले हैं 12, टोटल सब डिवीजन है Himachal में 78, सब डिवीजन देखे गए हैं Himachal में 78 और ये डाटा है 2023 के अनुसार। डेवलपमेंट ब्लॉक्स के बारे में बात करें तो Himachal Pradesh में 2023 के अनुसार डेवलपमेंट ब्लॉक हैं 84। टोटल तहसील्स के बारे में बात करें तो 2023 में Himachal की कुल तहसीलें हैं 110 और वहीं सब तहसील के यानी उप तहसीलों के बारे में बात करें तो 2023 के अनुसार Himachal में उप तहसीलें हैं 72। तो सब तहसीलें और तहसीलों को मिला के टोटल 182 हैं। टोटल गांव देखे जाएं 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग टोटल गांव हैं Himachal में 20,690 और उनमें से इंडिपेंडेंट विलेजेस हैं 17,882। टोटल टाउन्स की बात करें तो कुल कस्बे हैं Himachal में 61। टोटल म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की बात करें, वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव से आ भी चुका है। वर्तमान समय में 2023 के डाटा के अनुसार Himachal में कुल म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है 5। पहले थी शिमला धर्मशाला, 3 ऐड की गई हैं, तो शिमला धर्मशाला के बाद ऐड हुई हैं मंडी, पालमपुर और सोलन। तो ये 5 म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है वर्तमान समय में। जिला परिषद की बात करें तो वर्तमान समय में टोटल जिला परिषद हैं 12। ब्लॉक पंचायत हैं वर्तमान समय में 81। नगर पंचायत मिलेंगी आपको वर्तमान समय में 27। टोटल नगर परिषद मिलेंगे वर्तमान समय में 29। और टोटल विलेज पंचायत कितनी हैं यानी कितनी पंचायतें मिलेंगी आपको 3615। और ये सारा का डाट, सारा डाटा हमारे पास 2023 के अनुसार है Himachal के रिगार्डिंग।
उम्मीद है इस video lecture में आपने काफ़ी बेसिक इंफॉर्मेशन प्राप्त की है Himachal के बारे में। नेक्स्ट video lecture में हम देखेंगे और कुछ जानकारी Himachal के बारे में। उम्मीद है video lecture आपको काफ़ी पसंद आया है। Video lecture को Like करें, शेयर करें, कमेंट करें और आपके अपने चैनल The Concept को सब्सक्राइब करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत, जय Himachal.